हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश्व हूँ तो आज के वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं कि Microsoft Excel में font size को less than 8 यानी 8 से कम कैसे करते हैं और more than 72 यानी 72 से ज्यादा कैसे करते हैं 8 और 72 का figure पर इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें यही standard size है वो दिये होती है तो सबसे पहले अपना text select करिए उसके बाद आपको जाना है उपर के ribbon में home tab पे इस पे click कर दीजे और यहां देखिए font वले section में इस drop down पे आपको click करना है यह drop down आपको दीख रहा है छोटा सा इस पे click कर दीजे तो जब आप इस पे click करेंगे तो यह देखिए format cell का option आपको मिल जाएगा आप यहां पर आप देख सकते हैं जो size दिया हुआ है वो देखिए सबसे कम size है वो है 8 का यह देखिए जो भी size आपको चाहिए वो आप यहां पर type कर दीजे माल लीजे कि हम यहां पर 4 type कर देते हैं सबसे minimum आप देखें कि यहां पर है 8 तो हमने क्या किया यहां पर यह देखिए 8 है तो हमने यहां पर 4 type कर दिया उसके बाद जैसे यहां OK पर click करेंगे तो यह देखिए font size यहां पर कम होगी